हेलो एवरीवन, मैं हूं Abhishek Khania. I am a dancer and choreographer from Love To Dance Studio. So आज हम 2 taali garba सीखने वाले हैं। So let's start. सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि 2 taali garba जो है वो basic Garba स्टाइल है। उनका फाउंडेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। उनका फाउंडेशन अगर आपने अच्छे से सीख लिया, यानी कि आपने लेग और हैंड्स के मूव अच्छे से सीख लिए, तो उनके बेस पे आप दूसरी काफ़ी Garba स्टाइल्स आप आसानी से सीख सकते हैं। So let's start to learn. 2 taali garba को हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया हुआ है, एक है लेग्स एंड सेकंड है हैंड्स यानी कि क्लैप्स। अभी हम एक स्क्वायर ड्रॉ करेंगे। अगर आप घर पे प्रैक्टिस कर रहे हो तो वहाँ पे टाइल होगी, तो टाइल स्क्वायर में है तो उसमें आप खड़े रह सकते हो, या फिर हम इमेजिन करेंगे एक स्क्वायर जिनकी चारों साइड है और उनके सेंटर में हमें खड़े रहना है। अभी हम जो प्रैक्टिस है वो फ्रंट से करेंगे, सामने देख के करेंगे। उसके बाद हम सर्कल में जैसे Garba किया जाता है वैसे हम धीरे धीरे प्रैक्टिस करते रहेंगे। ओके, सो पहले नॉर्मल लेग को रख के खड़े रहना है, फिर मैं अपना सबसे पहले लेफ़्ट लेग उठाऊंगा और लेफ़्ट साइड जाऊंगा एंड राइट से ज्वाइन करूंगा। उसके बाद मैं जाऊंगा right side, open join, open join, open join, और इसकी प्रैक्टिस करती रहनी है जब तक आपको कॉन्फिडेंस ना आ जाए। अभी हम स्क्वायर की चारों साइड जाएंगे, लेग ओपन ज्वाइन करेंगे। ज्वाइन करने के टाइम ध्यान रखना ज़रूरी है कि ज्वाइन होने वाला लेग आपका टॉप पे रहेगा। ओके, आराम से करते हैं। लेफ्ट साइड जाऊंगा, ओपन एंड ज्वाइन, तब मेरा बॉडी का डायरेक्शन देख सकते हो, टो का डायरेक्शन देख सकते हो। अभी मैं जाऊंगा आगे, बॉडी क्रॉस है, टो का डायरेक्शन क्रॉस में है। अभी मैं जाऊंगा पीछे, ऐसे ही जाऊंगा पीछे, टो का डायरेक्शन, ओके, लेग टो पे है। अभी मैं जाऊंगा आगे की साइड और बॉडी टर्न होगी आगे की साइड। तो डायरेक्शन देखना बहुत ज़रूरी है। वन मोर, लेफ्ट साइड जा रहा हूँ, राइट लेग ज्वाइन हो रहा है, फिर राइट को उठाऊंगा, लेफ्ट ज्वाइन होगा, फिर लेफ्ट को उठाऊंगा, राइट ज्वाइन होगा, राइट को उठाऊंगा, लेफ्ट ज्वाइन होगा और मेरा बॉडी की साइड जाएगी। और मेरा डायरेक्शन भी देख सकते हो, मेरी बॉडी की डायरेक्शन। ओके, सो ये प्रैक्टिस करते रहिए। अगर आपको और थोड़ा फास्ट लग रहा है मेरा वीडियो तो वीडियो को अभी पॉज कर दीजिए एंड प्रैक्टिस कर लीजिए, समझ लीजिए समझ लीजिए और रिवाइज़ करके भी आप देख सकते हो। एक चीज़ को ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है, वो ये है कि जब मैं लेग ओपन ज्वाइन करता हूँ, open, left leg open and join, तो राइट को ज्वाइन किया वो टॉप पे रहेगा। अभी जो ज्वाइन हुआ वही आगे मैं जाऊँगा। अभी दूसरा लेग टॉप है, अभी वही लेग को मैं पीछे लेके जाऊँगा एंड राइट टॉप है, अभी मैं आगे।
एंड वो रहेगा टो पे। Got it? सो टो से ही आगे बढ़ना है जो लेग ज्वाइन होगा, तो ये ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है। Start, one two three four and one two three four and one two three four. ऐसे ही प्रैक्टिस करती रहनी है, तब तक प्रैक्टिस करनी करती रहनी है जब तक आपको कॉन्फिडेंस ना आ जाए। धीरे धीरे आप स्पीड भी बढ़ा सकते हो और डायरेक्शन का भी ध्यान रख सकते हो ताकि आपको कॉन्फिडेंस आए। अभी दूसरे पॉइंट पे जाते हैं, वो है हैंड्स यानी कि क्लैप्स। सो लेट्स स्टार्ट. पहले आराम से करते हैं क्लैप्स। पहले क्लैप एंड ऊपर चुटकी, देन क्लैप एंड चुटकी। पहले थोड़ा लेफ्ट साइड की ओर करेंगे, ऊपर चुटकी, नीचे की साइड क्लैप करेंगे, ऊपर चुटकी। वन मोर थिंग, क्लैप्स की बहुत सारे वेरिएशन है। आप क्लैप को कोई भी डायरेक्शन में कर सकते हो और चुटकी को भी आप कोई भी डायरेक्शन में कर सकते हो। आप ऊपर साइड साइड भी कर सकते हो। सो ये समझना बहुत ज़रूरी है, पर अभी के लिए एक स्टाइल करनी कंपलसरी है। सो हम करेंगे पहले क्लैप, देन चुटकी, देन नीचे क्लैप एंड साइड में चुटकी। वन टू, उसको कोई भी डायरेक्शन दे सकते हैं। देन थ्री करेंगे हम क्लैप एंड फोर चुटकी। तो वन में रहेगी क्लैप, टू में चुटकी, थ्री में क्लैप, फोर में चुटकी। वन में क्लैप, टू में चुटकी, थ्री में क्लैप, फोर में चुटकी। Got it? ऐसे ही प्रैक्टिस करती रहनी है आपको। पहले हैंड की प्रैक्टिस अलग से करनी बहुत ज़रूरी है ताकि आप कॉन्फिडेंटली Garba कर पाओ। Well done guys. और आपको प्रैक्टिस करनी बहुत ज़रूरी है, तो तब तक प्रैक्टिस करते रहिए जब तक आपको कॉन्फिडेंस नहीं आ जाता है। अभी हम लेग और क्लैप्स साथ में करते हैं। सो लेट्स स्टार्ट. आराम से करते हैं लेग और हैंड। पहले left side one and clap, two and चुटकी, three and clap, four and चुटकी, one and clap, two and चुटकी, थ्री एंड क्लैप, फोर एंड चुटकी। अगर आपको ये थोड़ा फास्ट लग रहा है तो आप स्लो में कर सकते हैं। समझ लीजिए ये फाउंडेशन है दो ताली का, और अगर ये फाउंडेशन अगर आपको अच्छे से आ गया तो उसके बेस पे मैंने बताया था बहुत सारी स्टाइल आपको आ सकती है, तो समझ के प्रैक्टिस करते रहिए। काउंट के साथ one two three four, Well done guys. So अभी हमने किया जो फ्रंट साइड किया, एक ही जगह पे खड़े रह के। ओके, अभी हमें जाना है सर्कल की ओर। सो, अभी तक आप मेरे साथ जुड़े हुए हो, सो कॉन्ग्रेचुलेसन्स, आपको 80% तक Garba आ गया। अभी हम सर्कल में घूमेंगे, सर्कल इमेजिन करेंगे। सर्कल का सेंटर ये मैं अपना वाइट स्पॉट रखता हूँ और मैं एक सर्कल की आगे की साइड बॉडी रख के मैं खड़ा रह जाता हूँ। और फिर हम ऐसे सर्कल करने वाले हैं, एकदम आराम से जाएंगे, एकदम स्लोली जाएंगे। And go one. Okay, left side में लेग लूँगा, लेफ्ट साइड और क्लैप करूँगा वन। उसके बाद थोड़ा सा लेग को आगे लेके जाऊँगा टू। ओके, बॉडी डायरेक्शन देखनी ज़रूरी है। एंड then three, पीछे की साइड पूरी बॉडी क्रॉस हो जाएगी मेरी। एंड then four, आगे की side four, one, then two, body पीछे थ्री एंड बॉडी आगे four, and one two three and four. One more time, repetition पे करते रहना है आपको। वन मोर टाइम हम और एक बार करते हैं, आराम से जाएंगे। One two three go and one two three four and one two three four and one two three four and one two three four. खुद के प्रैक्टिस के लिए आपको काउंट करना बहुत ज़रूरी। काउंट करोगे तो आप अपनी बॉडी के साथ रिदम में भी जा पाओगे। तब तक प्रैक्टिस करती रहनी है जब तक आपको खुद पे विश्वास नहीं आ जाता। तो प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। यहाँ तक अगर आपने मेरे साथ दो ताली कर लिया है तो मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेसन्स, आपको दो ताली Garba आ गया है। Well done guys. और आपको अभी तक अच्छे से नहीं आया, आपको कॉन्फिडेंस नहीं आया है, सो आपको अपसेट होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप बस प्रैक्टिस करते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए। जहाँ से आपको डाउट रहता है वहाँ से वीडियो रिपीट कीजिए और मेरे साथ आप वापस से जुड़ सकते हो। आराम से हम करते हैं। और एक बार मैं आपको प्रैक्टिस के साथ बता देता हूँ। वन टू थ्री फोर ऐसे हम जाएंगे, काउंट के साथ जाएंगे। धीरे धीरे आप अपनी काउंटिंग की स्पीड भी बढ़ा सकते हो और लेग की स्पीड भी बढ़ा सकते हो, ताकि आप फास्ट भी Garba आराम से कर पाओ। जैसे जैसे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ता है वैसे वैसे स्पीड भी बढ़ा सकते हो। हैंड की मूवमेंट भी आप चेंज कर सकते हो, लेग की मूवमेंट, बॉडी डायरेक्शन भी आप चेंज कर सकते हो। बस ध्यान रहे कि आपका फाउंडेशन है वो मेंटेन रहे।
You know that very well, only practice is the key to success, so keep practicing. बस यही है 2 ताली Garba, एकदम easy and simple, easy to learn है। और म्यूज़िक के साथ का वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। सो यहाँ पे है म्यूज़िक के साथ का वीडियो जो आप देख सकते हो और म्यूज़िक के साथ भी कर सकते हो। और Garba की लिंक जो सॉन्ग्स है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दे देता हूँ। एज you know, मैं Abhishek Khania, I am a dancer and choreographer from Love To Dance Studio. और अभी तक वीडियो देखने के लिए और Garba सीखने के लिए मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। Keep smiling.